दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Devesh. आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और श्री महालक्ष्मी जी से हार्दिक निवेदन है कि वो हम सभी पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें ताकि धन धान्य की वर्षा अपने आप होती रहे। साथ में कल तक आप में से बहुत से दर्शकों ने हमारे आत्मनिर्भर कोर्सेज का सब्सक्रिप्शन लिया। एक समय तो भाई साहब ऐसा था कि हमारा सिस्टम बैठ गया, जैसे तैसे करके हमने सुबह तक सबको एक्सेस दी। हमारे सभी कोर्सेज पे आपने जो भरोसा दिखाया है उस पर हम खरे उतरेंगे, ऐसी हमारी उम्मीद नहीं बल्कि पक्का विश्वास है, आप निश्चिंत रहिएगा। साथ में दोस्तों इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे छह खबरों की। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जो उथल पुथल चल रही है उसकी चर्चा करेंगे। Twitter में तोड़फोड़ मची है तो लद्दाख में नया एयरबेस बन रहा है और भारत दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज बनाने जा रहा है। सभी घटनाक्रम इंटरेस्टिंग रहने वाले हैं, आपको पक्के से मजा आएगा। सबसे पहले दोस्तों, जब भी कभी पाकिस्तान की मदद करने की बात होती है तो पश्चिमी देश बड़े ही आसानी से एक बहाना ढूंढ लेते हैं कि हम पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को सपोर्ट कर रहे हैं। हमें तो पाकिस्तान की असलियत पता है, लेकिन पश्चिमी देशों को आईना दिखाना जरूरी है आज, क्योंकि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने कहा है कि इकोनॉमी जो है क्रिटिकल स्टेज में है, इकोनॉमी को संभालने के लिए राष्ट्रीय आम सहमति की जरूरत है। अरे भैया जी, किसी देश के सेना अध्यक्ष का काम थोड़ी है इकोनॉमी को संभालना। सेना अध्यक्ष को चिंता होना चाहिए डिफेंस बजट के बारे में, वो समझ में आता है, लेकिन इकोनॉमी की चिंता का होना बताता है कि पाकिस्तान के सर्वे सर्वा वहां के आर्मी चीफ हैं। तो पश्चिमी देश जिन्होंने दशकों से पाकिस्तान को पाला पोसा है, उसके बावजूद पाकिस्तान आज बिगड़ैल बालक बन चुका है। रही बात पश्चिमी देशों के पाखंड की, तो आपको जानकारी है, बातों में ये सपोर्ट करते हैं डेमोक्रेसी का, लेकिन जब फंडिंग देने की बात आती है, काम करने की बात आती है, तो ये पालते पोसते हैं तानाशाहों को। ये बात हमें एक बार नहीं बार बार हाईलाइट करने की जरूरत है, क्योंकि पश्चिमी देश बड़े घमंड में चूर चूर होकर ज्ञान बांटते हैं, तो उनको जो है बदले में ज्ञान पिलाना बेहद जरूरी है। रही बात दोस्तों पाकिस्तान की, तो आप स्वयं देख लीजिए, किसी जंगल में दो शेर नहीं रह सकते तो एक देश में दो सरकारें कैसे रह सकती हैं। तो पाकिस्तान में दूसरी सरकार का गठन हो गया है। पाकिस्तानी तालिबान ने नई सरकार का ऐलान कर दिया है और ये हम नहीं कह रहे हैं, पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर कह रहे हैं, जो कि भूतपूर्व हिंदू हैं। राणा सनाउल्लाह का कहना है कि जो पाकिस्तानी तालिबान है उसको प्रेरणा मिली है अफगानिस्तान में तालिबान की सफलता को देखकर। अरे भैया, अफगानिस्तान से अमेरिकियों को भागते देख आपने जो ढोल नगाड़े बजाए थे वो अब फट चुके हैं, इसलिए जो आवाज आ रही है वो आपको ही सुनना पड़ेगी। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? साथ में अफगानिस्तान में शांति हो, समृद्धि हो, इसके लिए अमेरिकियों को भगाया गया था, लेकिन अफगानिस्तान में देखिए तालिबान का झंडा भले ही सफेद रंग का है, लेकिन शांति से उनका कोई वास्ता नहीं है।
काबुल में इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फिर धमाका हो गया है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान में जो घटनाक्रम है, ये हमारे लिए कौन सी नई बात है भाई साहब? आज की बात है क्या? पिछले डेढ़ हजार सालों से हम अफगानिस्तानी आंच में पकते आए हैं। पानीपत का पहला, दूसरा या तीसरा युद्ध हो, तीन तीन बार इतिहास ने हमें बताया है कि जब जब हमने अपनी इंटरनल सिक्योरिटी में कमजोरी रखी तब तब अफगानिस्तान और पाकिस्तान भारत पर हावी हो गए। साल 2024 में भारत में होंगे आम चुनाव। तब तक ये बात आपको पक्के से याद रखनी है, क्योंकि जो लोग इतिहास की गलतियों से नहीं सीखते वो वर्तमान की गलती बन के रह जाते हैं। साथ में दोस्तों Elon Musk साहब का देखिए कबाड़ा, उन्होंने कहा है कि Twitter में जो है बाथरूम साफ करने वाले कर्मचारियों की सिक्योरिटी गार्ड्स की कोई जरूरत नहीं। परिणाम क्या हुआ, बाथरूम साफ नहीं हो रहे हैं, बदबू फैल रखी है पूरे ऑफिस में। साथ में मस्क साहब का कहना है कि toilet paper जो है जरूरी है ऑफिस में। ये बात Twitter के एम्प्लॉइज को जस्टिफाई करना पड़ेगी। सोचो, toilet paper justify करने पड़ रहे हैं कि उन पर खर्चा करना वाजिब है। अब ये toilet paper नहीं आ रहा तो एम्प्लॉय क्या करें? एम्प्लॉय भैया अपने बैग में, ऑफिस के बक्से में toilet paper रख के आ रहे हैं। ये वही एम्प्लॉय हैं गुरु जो बड़े घमंड में कहते थे कि हम Twitter के एम्प्लॉई हैं। जब Elon Musk ने Twitter का अधिग्रहण किया तो सबसे ज्यादा यही उछल रहे थे, और आज देखिए इनको toilet paper के वादे हो रखे हैं। यहाँ पर हम सभी Atmanirbhar इन्वेस्टर्स को एक सीखने की बात है कि जिस कंपनी में हमने निवेश किया है वो कंपनी अगर नॉन स्ट्रेटेजिक एरियाज में निवेश करती है तो हमें सबसे पहले एक्शन लेना है। देख लीजिए आप, टेस्ला के जो शेयर होल्डर्स थे वो चुपचाप बैठे तो टेस्ला का शेयर आज साठ परसेंट सत्तर परसेंट टूट गया। टेस्ला का मेन काम क्या है? कार बनाना। स्पेस एक्स का मेन काम अंतरिक्ष यात्रा करना है। लेकिन आज टेस्ला और स्पेस एक्स के एम्प्लॉइज को काम दिया जा रहा है Twitter संभालने का, Twitter ऑपरेट करने का। तो ये सब गड़बड़ हो रहा है। कल Twitter अच्छा होगा बुरा होगा उसके भविष्य का हमें नहीं पता, लेकिन इतनी बात पक्की है कि हम इस घटनाक्रम से सीखेंगे और जिस कंपनी में हमने निवेश किया है वो यदि अनाप शनाप एरियाज में निवेश कर रही है तो सबसे पहले हम जो है उस कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी के अनुसार घटाना चालू कर देंगे। दोस्तों इस तरह के मामले में देरी नहीं करना है। देख लीजिए आप, टेस्ला का शेयर सत्तर परसेंट टूट चुका है। रही बात दोस्तों चीन की, तो हमारे देश में कुछ पार्टियां हैं जो हमेशा से कहती रहती हैं कि मोदी सरकार ने ये नहीं किया वो नहीं किया। अरे भैया जी, अगर बॉर्डर एरियाज में डेवलपमेंट नहीं हुआ तो सत्तर पचहत्तर साल से आप क्या जो है खैनी रगड़ रहे थे। पॉइंट यह है कि छलनी सूप से कहती है कि तुम में छेद ज्यादा है, लेकिन मोदी सरकार ये ब्लेम गेम में नहीं पड़ रही है, वो जो है समस्या का समाधान कर रही है। देख लीजिए आप, लद्दाख में न्योमा में भारत का सबसे अधिक ऊंचा एयरबेस बनाया जा रहा है, जस्ट एलएसी से सटा हुआ। हवाई पट्टी 45 मीटर चौड़ी और ऐसी है कि दोनों तरफ से हवाई जहाज उतर सकें। यदि एलएसी के पास हमारी वायुसेना मजबूत हुई तो कल चीन जैसे ही कोई हरकत करेगा, हमारे सैनिक तुरंत हवाई मार्ग से वहां डिप्लॉय किए जा सकते हैं। इससे पहले कि चीन कोई कारस्तानी कर पाए, हम चीन का कबाड़ा कर देंगे। उसके लिए एक कैपेसिटी अगले दो साल में खड़ी हो जाएगी। साथ में दोस्तों, अभी कुछ साल पहले तक की बात है, जब भी बात चलती थी सबसे लंबा, सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा, तो बात होती थी चीन की कि भैया चीन ही कर सकता है ऐसा कुछ काम। लेकिन भैया जी वो दिन लग चुके हैं। आज देखिए दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज भारत में बनाया जा रहा है। बत्तीस सौ किलोमीटर लंबा, सत्ताईस नदियों से गुजरता हुआ वाराणसी से चलकर असम के डिब्रूगढ़ तक जाने वाला रिवर क्रूज चालू हो रहा है। आज से नहीं, हजारों सालों से नदियां जलधारा नहीं थी, इकोनॉमी की धारा थी, पैसा बहता था नदियों से। लेकिन हमने नदियों को नाला बना दिया तो दुष्परिणाम कौन भुगतेंगे? हम ही भुगतेंगे भैया। लेकिन भाई साहब मोदी सरकार इसको बदल रही है। नदियों से पर्यटन होगा, नदियों से ट्रांसपोर्ट होगा, तो लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कम होगी, इकोनॉमी की रफ्तार तेज गति से आगे बढ़ेगी। रही बात दोस्तों, कल फिर शेयर मार्केट खुलेगा। आप में से कई लोग ऑप्शन खरीदना चाहेंगे कि भैया ऑप्शन बहुत सस्ते मिलते हैं। आपकी बात सही है, लेकिन आपको ध्यान में रखना होगा थीटा, क्योंकि जो बहुत कम प्रीमियम आपने दिया है उसी को खा जाता है थीटा। इसलिए थीटा को हमने अपने फेवर में करना है और वही हमने सिखाया है आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स के माध्यम से। और शेयर मार्केट में जब गिरावट आती है तो पैसा बनता है आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से, जिसे हमने पढ़ाया है आत्मनिर्भर फ्यूचर्स कोर्स के माध्यम से। और आप में से जो शेयर मार्केट में एंट्री करना चाहते हैं वो शुरुआत कीजिए Atmanirbhar Investor Course के माध्यम से, जिसमें हमने पढ़ाई है बाजीराव की सदाबहार वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी। तीनों कोर्स में जो कोर्स आपको ज्वाइन करना है ज्वाइन कर लीजिए, लिंक दी गई है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, क्लिक कीजिए और आगे बढ़िए। धन्यवाद, जय श्री राम।